सिर्मोर के दिलों के धड़कन गरीबों के मसीहा सुनील शर्मा ने दो दिब्यांग भाईबर आची वर्षिव भुजूर किड़नी से बिमार से पीडित को एक लाग ग्यारा हजार की राशी दे ताकि इनकी सहायता सही धंग से हो सके आपको पता दें कि दो दिब्यांग भाई कोट का पंचायत के पुडला गाओं के निवासी हैं जिसमें से एक सोनुदत की ना तो दोनों बाजू हैं और ना ही टांगें आज भी माबाप अपने हाथों से दो बक्त की रोटी खिलाते हैं यही नहीं उनका दूसरा छोटा आज भी बुड़े माबाप अपने दोनों बेटों का और अपना जीवन यापन करने के लिए मजबूर हैं यही नहीं यह एक गरीब परिवार है जो दो बक्त की रोटी के लिए महताज है ऐसे परिवार की सहायता के लिए पहुंचे अंतर रास्ट्रिया अल्ट्रा मेरतन ध आज के समय में कोई भी व्यक्ति एक रुपई की राशी किसी की सहायता के लिए नहीं देते लेकिन शुनील सर्मा ने इतनी राशी इन गरीब परिवारों के लिए दी है ऐसे कई परिवारों की पहले भी सहायता कर चुके हैं यह काविले तारीफ है सुनील की इसी काविले प्रदेश सरकार को भी आगे आना चाहिए जो ब्यक्ति हिमाचल का नाम रोशन कर रहा है प्रदेश सरकार को भी उसे सम्मानित करना चाहिए साथ में सभी लोगों ने सुनिल शर्मा को आगे बढ़ने की बढ़ाई दी और उनका शुक्रिया आदा किया पांच लोगों के जिंदगी बचाने के लिए सुनिल शर्मा ने 3 जून से 9 जून तक पूरे सिर्मोर में दोड लगाई थी ताकि इन पांचों का सही ढंग से उपचार हो सके उन्होंने बताया कि 8,56,000 की राशी कुल इकटी हुई है जिसमें से दोनों किड़नी पेशिंट को धाई लाग से अधिक की राशी दी गई है और बची राशी इन तीनों में बांटी गई है वे हमेशा गरीब बेसहारा लोगों की सहायता करने चाहते हैं उन्होंने सपस्ट किया कि इकटी हुई राशी से गरीबों की सहायता के लिए ही इस्तिमाल करते हैं ना कि अपने लि शुब्दा केंदर का अरम हुआ इस सुब्दा केंदर का शुब्दा का अरम आपकारी वो करदान आयुक्त अजेशर्मा ने किया उन्होंने बताया कि यहां सुब्दा करदाताओं के लिए बर्दान शाबित होगी और इस सुब्दा से कोई भी करदाता अपनी रिटन असान स बर सकता है इस शुगदा का आरम इसलिए किया गया कि ताकि करदाताओं के संचे दूर हो और उन्हें किसी भी तरह से किसी अशुगदा का सामना ना करना पड़े आपकारी बकारादान आयूत अजशर्मय ने बताया कि जी एस्टी को लेकर कई संचे हैं और उन्हें संसे को दूर करने के लिए करदाता शुगदा केंदर का सुभारम किया गया उन्होंने बताया कि सिमला मंडी और बिलासपुर में यहां केंदर खोले गए यह केंदर खोले जा चुके है सुलन में यह चौथा केंदर करदाताओं की सुभदा के लिए खोला गया है उन्होंने बताया कि जड़ ही यह केंदर परदेश के सभी जिलों में खोले जाएंगी जहां किसी बिस्तर का ब्यापारी रिटन से जुड़ी कोई भी सुभदा ले सकता है और यह सुभदा सभी क उन्होंने घूंड़ा इसका भुलासा तब हुआ जब दिंडिहारे एक विक्ति के कर्में गुष्ट कर कि उठाई गिरे एक बच्ची को अगवा करने का परियास करने थे लेकिन तब इंपन बच्ची के पिता की नजर पढ़ दी और उठाई गिरों ने बागने का परियास के लेकिन इतने में पिता ने शोर मचा दिया और उठाई गिरों में से एक को पकड़ पुलिस के हवाले कर दिया अधिक जानकारी देते हुए पिता ने बताया कि जब बैन हा रहा था तक उसे जोड़ जोड़ से बोलने की आवाज है बै मेरी बेकी क्यों बढ़ रहे थे ज शार बीटी को उठा ले जाते हैं उन्हों है का कि ऐसे मामलों में पुलिस को थोड़ जोड़ पहुंचना चाहिए था लेकिन वे पहुंट तेर बाद पहुंची बीशप बिख्याथ चग्ति पीट ज्वाला मुखी मंदिर में शावन आस्टमी नम्रातरों में लाखो श्रधालों ने ज्वाला माक Chapel के दर्शन किये और माका शुब आशिरबाद प्रापत किया आपको बता दे कि जवाला मुखी मंदिर में छटे नवरात्रे को हजारों शर्धालों लाइनों में लगकर जवाला मा की जियोतियों के दर्शन किये और हवन कुर्णट में शर्धा की आहोतियों भी डाली और माता के जैकारे भी लगाए इन नबरात्रों में शर्धालों की सुबिदा के लिए पीने के पानी की जग़ जग़ पर ब्यवस्ताएं की गई हैं पुजारी अविनेंदर शर्मा ने बताया कि जोलामो की मंदिर में छेटे नबरात्रे को कात्याई नी माता की रूप में जोलामा का पूजन किया जाता है और कात्याई नी माता का पूजन करने से कुआरी कन्याओं को अच्छे बड़ की प्राप्ति होती है जोलामो की मंदिर एक शक्ति पीठ है इसलिए मंदिर में हवन करने का बहुत महतब होता है जोला मुकी मंदिर में अगनी रूप में जोला मा साक्षात बिराजमान है मंदिर में हवन की पांच आहुतियां डालने से पूरे दुर्गा सब्चति हवन का फल मिलता है और बाहर से आने वाले शर्धालू हवन आहुतियां डाल रहे हैं और पुर्णय का फल प्राप्त कर रहे हैं पंजाब से आया हुए शर्धालों ने बताया कि जोला मा की दर्शनों के लिए आये हैं और मा की दर्शन करके उन्हें बहुत आनद आया उन्होंने बताया कि प्रशासन की तरफ से पीने के पाने की ब्यवेस्थाव गर्मी से बशने के लिए पंखे लगाये हुए हैं प्रप्राइब कर दो कर दो कर दो